नमश्का नवरातरी का पांचवा दिन यहाँ दिन मादुर्गा के पांचवे रूप मम्ता की मूरत कही जाने वाली सकंद माता को समर्पित होता है इस दिन सकंद माता की पूजा अर्चना की जाती है सकन्द माता का रूप सौंधर्य अतुलनिय आभा लिये शुब्रूवर्ण का होता है ममता की मूर्ति सकन्द माता की घूध में भगवान सकन्द यानि की स्वामी कार्थी के शुभाय मान है मान्यता है कि इसकंद माता की पूजा करने से मंद बुध्धी भी ज्यानी हो जाता है संतान सुक की प्राप्ती होती है और संतान की हर बुरे प्रभाव से रक्षा होती है परवत राज की पुत्री होने के कारण मा का नाम पारवती है शिव की पत्नी होने के कारण मा का नाम महेश्वरी है इनके गौर वर्ण के कारण इन्हें गौरी भी कहते है अपने पुत्र से बेहत प्रेम होने के कारण मा को सकंद माता भी कहा जाता है साथ ही में पदमासना देवी और विद्या वाहिनी दुरगा भी मा के ही नाम है भगवान सकंद बाल रूप में मा की गोद में विराजित हैं मा की चार भुजाएं हैं दाईं तरफ की उपर वाली भुजा से मा ने अपने पुत्र सकंद को गोद में पकड़ा है बाईं तरफ की उपर वाली भुजा बरद मुद्रा में हैं और दाईं तरफ की नीचे वाली भुजा और बाईं तरफ की नीचे वाली भुजा में कमल कपुष्प शुशोबित है इनका वर्ण एक दम शुएथ है और ये स्वेम कमल के आसन पर विराजमान है इसलिए मा को पदमासना भी कहते हैं और मा सीह पर सवार होती है स्कंद माता प्रसिद देवासुर संग्राम में देवताओं की सेनापती बनी थी जिस वजह से पुराणों में कुमार और शक्ती कहे कर इनकी महीमा का वर्णन किया जाता है एक और पुरानिक मान्यत की अनुसार सकंद माता मा पारवती का ही रोद्र रूप है इस संभन्द में बताया जाता है कि एक बार कुमार कार्थिके की रक्षा के लिए माता पारवती अत्यधिक क्रोधित हो गई थी और क्रोध में आकर आदी शक्ति के रूप में प्रकट हुई तब देवराज इंद्र मा के इस रूप को देखकर भै से कांपने लगे और फिर उनके चरणों में गिर कर अपने प्राणों के लिए शमा याचना करने लगे क्योंकि माता के पुत्र कुमार कार्दिके का एक नाम सकंद भी है इसलिए सभी देवतागन माद दुरगा को मनाने के लिए उनके इस रूप को सकंद माता कहकर पुकारने लगे और उनकी स्तूति करने लगे तभी से मा दुर्गा के पांचवे रूप को सकंद माता कहा जाता है सूरे मंडल की देवी होने के कारण मा के उपासक को अलोकिक तीज और कांती प्राप्त होती है जो उपासक पूरे भक्ती भाव के साथ एकागरचित होकर मा में ध्यान लगाता है और मा के चरणों में अपनी आपको समर्बित कर देता है मा उस भक्त के सभी दुखों को दूर कर उसके लिए मूख्ष के द्वार खोल देती है सकंद माता को वानी अर्थात आवासकी देवी भी माना गया है इसलिए जो लोग इस प्रकार के काम से जुड़े हैं जहां पर आवाज की जरूरत होती है ऐसे लोगों को विशेश तोर पर सकंद माता की पूझा अर्चना करनी चाहिए ऐसा माना जाता है कि मा को लाल रंग बहुत ही प्रिय है तो हो सके तो मा को लाल गुलाब की फूल अर्पित करें साधी में माननेता है कि मा का वरत और पूझा पाठ करने से पापों का नाश होता है संतान हीन को संतान की प्राप्ती होती है और सभी कार्यों में सफलता मिलती है धन्यवाद